आज का जो कलास है वो करेंट एफेर्स सेशन है और करेंट एफेर्स सेशन में हम लोग जो है 15 जुलाए 15 जुलाए तक का करेंट एफेर्स कर लिये थे आज जो है 16 जुलाए से होगा अच्छे से आगे सोला से कोशिस रहेगा कि आगे जहां तक हो फिर आपको आज मैं सितंबर अक्टूबर का भी करेंट एफिर्स दे दूँगा कोश्चन है 16 जुलाई का 16 जुलाई 2023 को एसकील इंडिया ने किस राज को नमदा कला को सफलता पुरवक्त पुनरजिवित किया है एसकील इंडिया के दौरा नमदा कला अब कहिएगा ये कला कहां का है तो याद रखेगा ये कला जम्मू कास्मीर का है जोकि question भी बहुती महत्पून question है नमधा कला किस राज से जुरा हुआ है तो याद रखिएगा ये जो कला है वो आपका किस से जुरा हुआ है तो ये कला नम्दा कला जो है ये जुरा हुआ है जम्मू कास्मीर से और साथ साथ ये कला क्या चीज़ से समंधित है तो याद रखिएगा ये कला जो है कस्मीरी कालीन जो है परमपरी कालीन है जिसको की भेर के उन से बनाया जाता है और इस पर हाथ से जो है रंगिन कराई की जाती है कढाई और बहुत सुन्दर दिखता है कस्मीरी कालीन कह सकते है इसको तो नमदा कला क्याची से समंदित है तो याद रखेगा कस्मीरी कालीन से समंदित है जो कि वहां के लिए परंपरी के कह सकते हैं कि यह कला संस्कृति है कला है जो कि भेर के उन से बनाया जाता है याद रखेगा नमदा कला क्याची से समंदित है तो कस्मीरी कालीन से कहां पर तो जम्मू कस्मीर में Next Question पर आते हैं 16 जुलाई 2023 को सरकार ने कब तक 100 मिलियन टन कोईले को गैसी करित करने का लक्ष रखा है तो 2030 तक अब कहिए का कोईले को गैसी करन क्यों किया जाता है कैसे किया जाता है तो देखिए इसको फ्यूल गैस बनाने के लिए कि वह जले ठीक है ऐसा गैस बनाया जाए जिससे की जिस परकार से जिसे मिथेन गैस LPG है सिलेंडर में भर के आता है उसी परकार से कोईले से भी उसको जो है जला करके वाईू और ऑक्सीजन वास्प कावन डायोकसाइड के साथ अगर ऑक्सीकिट किया जाता है तो वहाँ पर आपको गैसीकिट हो जाता है गैस के रूप में रूपांतरन हो जाता है जो कि कह सकते हैं एक परकार से फ्यूल गैस है जिसका यूज विभिन कामों में किया जा सकता है तो कब तक लक्ष रखा गया है कोईले को गैसीकिट करने का तो 2030 तक जाद रखेगा भारत सरकार ने कोईले 100 मिलियन टन कोईले को गैसीकिट करने का लक्ष रखा है 2030 तक 16 जुलाई 2023 को किस देशने बढ़ती खाद कीमतों में से निपटने के लिए अब देखिए खाद मतलब जो भी भोज़ पदार्थ है उसका कीमत बढ़ने के लिए अपातकाल की घोसना किया है नाइजीरिया की सरकारी ने इसके पीछे कई रीजन है खास करके रूस यूक्रेन वार भी अफरीकी महादेश में जो है अनाज के संकट पैदा कर रहा है पहुंच मतलब यहां से जो है निर्यात किया जाता है और अफरीकी महादेश तक पहुंचता है लेकिन इन दिनों क्या हो रहा है कि यूद के कारण जो है ये खास समगरी वहां तक पहुंच नहीं पाती है तो अपात काल की इस्थिती आ चुकी है तो नाइजेरिया में खाद की कीमतों से निपटने के लिए अपात काल की घोसना कहां किया गया है नाइजेरिया में अफरीका महादेश में आता है या देश अब नेक्स्ट कॉस्चन पर आते हैं 16 जुलाय 2013 को किस राज की कालेश्ष्वरम पर्योजना को फिर से चालू किया गया है तो याद रखियेगा ये तेलंगना राज सरकार के द्वारा कालेश्ष्वर पर्योजना की शुरुआत फिर से की गई है अब कहिएगा कालेश्ष् परियोजना है जिसमें की तिलंगना राज में जो है आपका गोदावरी नदी से किस नदी से तो गोदावरी नदी से सिचाई की विवस्था की जाती है नहर निकाल के तो कालेश्वरम परियोजना के नाम से या जाना जाता है तो याद रखेगा गोदावरी नदी से सम्मंद तो गोदावरी नदी कहां पे तो तिलंगाना ठीक है 2014 में तिलंगाना और आंध्परदेश का बटवारा हुआ तो तिलंगना एक नया राज बना था आप लोग को पता ही होगा चलिए उसके बाद है 16 जुलाए 2023 को भारतिय टीम ने 64 में अंतराष्टिय गनीत उलंपियाड में कितने स्वर्ण पदक जीते हैं तो भारत ने गनीत का जो पहले फिजिक्स का होता था गनीत का भी उलंपियाड हो रहा है उसमें दो स्वर्ण पदक जो है भारत नहीं जीता है 64. अंतराष्टिये गनीत उलम्पियाड में भारत ने दो स्वर्ण पदक जीते हैं, याद रखिएगा 17 जुलाई 2023 को जपान, दक्षिन, कोरिया और किस देश ने तिरिपक्षिया मिसाइल रक्षा अभिहास आयोजित किया है तो साउथ कोरिया, जपान और अमेरिका ये तीनों देश ने मिलकर कि जो है मिसाइल तिरिपक्षिया मिसाइल रक्षा अभिहास आयोजित किया है 17 जुलाई 2023 को अडानी समू ने कहां भारत की पहली अंतराष्टिये बिजली पर्योजना शुरू किया तो गौतम अडानी की कमपनी अडानी ग्रूप तो कहां पर यह शुरूआत किया गया है तो याद रखेगा अंतराष्टिये बिजली पर्योजना अडानी कमपनी के द्वारा सरपर्थम जारखंड राज में शुरूआत किया गया है किस राज में शुरात किया गया है तो याद रखेगा जारखंड राज में अडानी गुरूप के द्वारा ठीक है 17 जुलाई 23 का न्यूज है भारत ने अस्थानिय मुद्राओं का उप्योग को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ MOU पर हस्ताक्चर किया है समझ होता किया है तो UAE United Arab Emirates जिसकी राजधानी अबुधा भी है तो वहां के साथ अस्थानिय मुद्रा का यानि दिकि अस्थानिय मुद्रा का यहाँ पे concept यही है कि जैसे भारत के लोग अगर वहां गए तो वहां का अस्थानिय मुद्रा खर्च करेंगे चुकि जैसे मानग चले भारत वहां से पेट्रोल मंगाता है तेल मंगाता है UAE से या कोई भी समगरी मंगाता है तो भारत उसको कैस में इंडियन रुपीज देगा और जब उसको कोई समगरी भारत से खहिदना होगा तो वह इंडियन रुपीज करेंशी है भारत को रिटर्ण कर देगा तो इससे दोनों में क्या होगा कि अस्थानिय मुद्राओं का क्या होगा आदान परदान होगा ठीक है तो डॉलर का यूज कम से कम होगा और जिससे क्या होगा कि अंतराश्टी अस्तर पर भारतिय मुद्रा की भी पहचान बनेगी तो ये जो दोनों देश जो हैं UAE और भारत ने इस पर अस्थानिय मुद्राओं के उपयोग को बढ़ावा देने पर हस्ताक्षर साइंट किया है 17 जुलाई 2023 को विंबल्डन जो की आपको पता होगा टेनिस खेल विंबल्डन होता है पुरूस एकल का खिताब किसने जीता है विंबल्डन एस्टिलियन ओपन ये सब आपको पूस्ते रहता है तो कार्लोस अलक राज ने जो है विंबल्डन 2023 का पुरूस एकल का खिताब जीता है अत्यंत महतपून question बनता है, बहुत ही भी भी आई question, Churchill 2010 का प्रूस एकल किताब किसने जीता है, तो कार्लोस अलक राज, ठीक है, कार्लोस अलक राज ने बिमबल्डन जो पुरुसकार है, प्रूस एकल का उसको जीता है, नेक्स्ट question पे आते हैं, 17 जुलाई 2023 को, 17 जुलाई दोजाट ताइस को बोनालू तेवहार कहां मनाया गया है तो याद रखेगा जो बोनालू तेवहार है माकाली की पूजा की जाती है यह हैदरावाद में मनाया गया है तो देखे तेवहार जो थोड़ा अधभूत नाम रहता है तो एक्जाम में पूछने के संभावना रहती ह और देखिए current affairs में कौन question कब पूछ देगा कहना मुस्किल होता है इसलिए को इसमें non important, un important, non important ऐसा कुछ भी नहीं होता या important इतना जान लीगे जो question पूछ दिया वो important हो जो नहीं पूछ ता वो कोई importance नहीं बस इतना ही जान लीगे इसलिए हर एक जो news है उसका जो तुना हुआ नहीं था ठीक है या देखा हुआ नहीं था और एक बार में आपका current affairs सही नहीं होगा कम से कम जो छे महने का है तो अभी से 5-6 बार कम से कम repeat करना होगा बार बार इसको read करना होगा throw out जो page हमने दिया है आपको read out throw out करते रहना है एक बार बैठे तो एक महिना का कम से कम रीड कर लिए इस परकार से दस बार आपको repeat करना होगा तब जा करके आपका 80% आपके साथ रहेगा और exam में जब जाएंगे तो आपका question बनेगा ठीक है चलिए next आते हैं 17 जुलाई 23 को भारत और किस देश के बीच सर्युक सेन अभ्यास नो मेडिक एलिफेंट शुरू किया गया है तो नो मेडिक एलिफेंट जो शुरू किया गया है वो मंगोलिया चीन के बगल का देश है मंगोलिया उसके साथ किया गया है 17 जुलाई 23 को किस राज में हरेला पर्व ठीक है तो हरेला हरियाली से संबंदित है नाम से लग रहा होगा हरेला पर्व तो हरेला पर्व हरियाली से संबंदित है और यह पर्व उत्राखंड राज में मनाया जाता है खास करके या पर्व फसल के लह लहाने की कामना ले करके मनाया जाता है हरियाली से related है उतराखंड में मनाया जाता है 2023 से हरियलापर्व कहां शुरुवात किया गया है तो याद रखेगा उतराखंड राज 17 जुलाइ 23 के सुचना अनुछा भारत के बाहर कहाँ IIT दिल्ली का campus अस्थापित होगा मुझे साथ याद है कि ये question आपको पूछा था बहुत ही BVI question है कि भारत के बाहर IIT दिल्ली का campus अस्थापित कहां किया जागा ये question TRE2 में पूछा हुआ है किसी paper में मैंने देखा ये same question है अबूधावी तो जो भी question अगर आप खोजियेगा तो मिल जाएगा आपको इस line में कोई ना कोई question आपको पूछा है वो सब इसी line सब से पूछा अबूधावी जो की UAE की capital है ठीक है 17 जुलाई 2023 को ISSF विशु चेंपियंशीप 2023 में सुभम विशला ने अब कहिए का यह क्या है ISSF तो International Shooting Sport Federation यह क्या है International अंतराष्टिया हो गया International ठीक है Shooting Shooting हो गया जो बंदूग चलाते हैं Shooting Sport Federation ठीक है तो यह हो गया आपका अंतराष्टिया जो Shooting होता है ठीक है निशानेवाजी के लिए होता है एक प्रकार से इंटरनेशनल Shooting Sport Federation इसमें किसको सुभम पदक मिला है तो विशु चेंपियंशीप में सुभम विशला को यह प्रुसकार मिला है याद रखेगा Next question है 18 जुलाई 2023 को किस राज के गोपालपूर बंदरगाह ने कारगो हैंडलिंग में राष्टिया रिकॉर्ड बनाया है कारगो जो समान का जो कह सकते हैं आयात निर्यास से संबंदित है कारगो हैंडलिंग में राष्टिया रिकॉर्ड बनाया है किस राज ने तो जिसका कुण सा बंदरगा है तो गोपालपूर बंदरगा ओडिसा ओडिसा का जो गोपालपूर बंदरगा है वो आयात-नरियात यानी कारगो हैंडलिंग में राश्टी अस्तर का रिकॉर्ड बनाया है अभी है कोशन किस देश में इस्तितलूबर संग्रहाले चर्चा में है तो ये फ्रांस से संबंदित है और ये जो संग्रहाले है वो कला संस्कृति के लिए जाना जाता है और ये अती प्राचीन जो फ्रांस की 14, 13, 12 सदी का जो कह सकते हैं कला है उसको इसमें जो है सामिल किया गया जिसे मोना लीशा है इन सब के चित्रों को वहाँ पे जो है इस तरह के चित्रों को संग्रहाले में रखा गया है तो लूवर संग्राले जो चर्चा में है वो कहां पे है तो याद रखेगा लूवर संग्राले जो है वो फ्रांस में है पूछ सकता है 18 जुला 23 को जो बाइडन ने किस भारतिय अमेरिकी राश्पती को निर्यात परिशद में नियुक्त किया है जौब वाइडेन भारतिय अमेरिकी को जो बैकती है वो भारतिय अमेरिकी नागरिक है यानि भारत के होंगे अमेरिका में रह रहें तो भारतिय अमेरिकी नागरिक को निर्यात परिशद जो होता है एक्सपोर्ट कमिटी उसका स्रस्व बनाया है तो समीना सिंग को ये जो है मेस्ट्रो कार्ड जो है उसके संस्थापक है ठीक है समीना सिंग नेक्स्ट है 18 जुलाई 2023 को किस दिस ने दुनिया का पहला मिथेन से उरने वाला रॉकेट लाउंच किया है ये अत्यांत महत्पून कोश्चन बन जाता है आपके BPSC के लिए तो मिथेन से उरने वाला जो रॉकेट लाउंच किया है वो चीन ने किया है मिथेन आपको पता है मिथेन गैस होता है CH4 और इस से यह रॉकेट लाउंच होगा उरेगा तो मिथेन से उरने वाला जो पहला रॉकेट पुरे विश्व में किस देश ने बनाया है तो याद रखना है आपको चीन ने बनाया है किस देश ने बनाया है तो चीन ने बनाया है सारे बहत्पून कोश्चन है जुलाई से ले करके आपको जनवरी तक अच्छे से बार बार पढ़ना ही पढ़ेगा और समझ करके केवल पढ़ने से नहीं होगा बलकि समझ के पढ़िएगा तब जाके आपका जो है एक्जाम में बनेगा ठीक है चलिए नेक्स्ट पूस्चन है अठारे जुलाई दोहजार ता इसको किस ने नेशनल मल्टी डायमेंशनल पौवर्टी इंडेक्स जारी किया है मल्टी डायमेंशनल पौवर्टी बलब गरीबी इंडेक्स है किस संस्था ने जारी किया है तो उस संस्था आयोग का नाम है नीती आयो National Institutions for Transforming India निती का फुल फॉर्म होता है NITI National Institutions for Transforming India और इसकी अस्थापना जो हुई है वो एक जनवरी 2015 को हुई है आप लोग को पता ही होगा इसके जो अभी कह सकते हैं चेर परसन जो हैं वो प्रधान मंत्री ही होते है मंन्य निरेंद्र मोधी जी अभी इसके चेर परसन है और वही भास चेर परसन पुछे तो सुमन बेरी यह question पुछा हुआ है सुमन बेरी इसके भास ठीक है चेर परसन है और वही CEO भी पूछ सकता है CEO कोने नितिया युके तो BVR सुब्रमन्यम सुब्रमन्यम याद रखिएगा बस उससे काम चल जाएगा सुब्रमन्यम BVR सुब्रमन्यम इसके CEO है सुमन वेरी इसके भाइस चेर परसन है और में चेर परसन इसके नहिंद्र मोधी जी है याद रखिएगा ये question कुछे जाते हैं अस्थापना एक जन्वरी 2015 को हुआ और यह पंच वर्सी है जो योजना था उसके अस्थान पर यह आया था निति आयो ठीक है योजना आयो के अस्थान पर नेक्स्ट कोश्चन है 19 जुलाई 2023 को जारी निर्यात तैयारी सुचकांग निर्यात मतलब समझी रहे एक्सपोर्ट करने में कौन सा राज अबल रहा तो उस राज का नाम है तमिल नाडू जो की अबल रहा ठीक है कौन सा राज अबल रहा तो तमिल नाडू अबल रहा 19 जुलाई 2023 को जारी हैनले पास्पोर्ट इंडेक्स यह कोश्चन कही बार पूछेगा कि हैनले पास्पोर्ट इंडेक्स के अनुसार सबसे सिर्ष अस्थान पर कौन सा देश है तो वो है सिंगापूर यानि पास्पोर्ट का भेल्यू है वहाँ के नागरिकों के लिए सिंगापूर का जो पास्पोर्ट है वो कहीं भी अगर जाते है तो उनको रोक ठोक मना ही नहीं होगी तो इनका इसका अस्थान जो है वो एक नम्मर पर आता है सिंगापूर का ठीक है वही भारत का जो रेंग है वो 2024 में हैनले पास्पोर्ट इंडेक्स के अनुसार 80 रेंग है भारत का 80 पहले 85 था अब कुछ घटा है 18 रेंग पे भारत है इंडिया हैनले पास्पोर्ट इंडेक्स के अनुसार अत्यन्त ही महत्पूर्ण कोश्चन यहां से पुछा जा सकता है आपके इज्ञाम में कोश्चन तो रहेंगे सारे इनहीं PDF से इस बात की गायंटी है लेकिन अब यह बात है कि आप लोग कितना इसको याद करके रखते हैं यह सब से बड़ी बात होगी ठीक है हैंले पासपोर्ट इंडेक्स पासपोर्ट का इंडेक्स जारी करता है रेंग जारी करता है किस देश का पासपोर्ट बेहतर है जो कहीं बिना रोक ठोक बिना इसके कहीं आ जा सकते हैं के नागरी तो उसको ले करके यहाँ पर पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया जाता हैं ले के द्वारा ठीक है और कहिएगा कि सबसे लास्ट रेंग किसका है तो अफगानिस्तान का सबसे पहला रेंग किसका है तो याद रखिएगा सिंगापूर का है सबसे अंतिम्मा जो रें दारी मंत्री अस्तरिया बैठक कहां आयुजित की गई, तो स्वक्ष उर्जा जैसे पबन उर्जा हो गया, सौर उर्जा हो गया, ये सब क्या है, स्वक्ष उर्जा के सुरोत हैं, तो मंत्री अस्तरिया बैठक कहां पर हुई है, तो नई दिल्ली में हुई है, कहां पर हुई ह है ठीक है फ्रांसिसी सरकार के द्वारा भारतिय संगितकार को मिला है सेवेलियर एवार्ड तो सेवेलियर एवार्ड मेन लूप से जो दिया जाता है वो जैसे कला संस्कृति में ही जैसे क्राप्ट राप्ट जो बनाते हैं हैंड क्राप्ट बनता है जिसे हस्त कला जिसको बो जाता है, designing and craft, Indian craft, खास करके भारती है, जो सिल्प उद्ध्योग है, उसमें जो design बेगरा बनाते हैं, उनको sevelier reward दिया जाता है, और ये फ्रांसिसी सरकार के द्वारा दिया जाता है, ठीक है, अरुना साइराम और ससांग सुब्रमन्यम, लेकिन यहां लिखा हुए भारते संगितकार को, ठीक है, तो संगीत के छेतर में कला में कुछ extra इन्होंने किया होगा, उनका नाम है अरुना साइराम और ससांग सुब्रमन्यम, ऐसे जो sevelier reward में लूप से handcraft के लिए दिया जाता है, design जो बनाते हैं उनके लिए, यहां संगितकार सब्द दिया हुआ तो यह संगीत अग्य होंगे, चलिए, जहां मुझे जानकाई था, मैंने आपको बताया, 19 जुलाई 2013 को किस company ने BIMA के लिए दुनिया का पहला generative AI, artificial intelligence tool launch किया है, BIMA के लिए, ठीक है, तो Simpli काई, BIMA करने के लिए, आदमी की जोत नहीं होगी, direct machine के माधियम से, जो है, AI tool के माधियम से Simpli काई से यह हो जाए, simplify होगा, स्वारी, simplify, ठीक है, simplify, 25, 19 जुलाई 2013 को ADB, ASEAN Development Bank ने चालू वित बरस में भारत की बिर्धी दर, यह बहुत important है, ASEAN Development Bank के अनुसारा, भारत का जो चालू बरस में जो बिर्धी दर है, वो कितना परतिसत रहने वाला है, तो याद रखिएगा 6.4 परतिसत, यह बहुत ही महत्पून question आपके exam BPSC के दिश्टी कौन से है, कि भारत का जो बिर्धी दर है, वो बरतमान में कितना है, ASEAN Development Bank के अनुसार, तो याद रखिएगा, यह है आपका 6.4 परतिसत, 20 जुलाई 2023 को किसने परतिस्ठित अंतरास्तिय एनी पुरुषकार जीता है, अब कहिएगा एनी पुरुषकार क्या है, तो एनीमेशन के छेतर में, एनीमेशन समझ रहे, और यह पुरुषकार भारत के किस वैक्ति को अंतरास्तिय एस्तर पर दिया गया है, उनका नाम है थल्लिपल परदीप, क्या नाम है थल्लिपल परदीप, ठीक है, नेक्स्ट कोश्चन है, 20 जुलाई 23 को भारते ओलंपिक संग ने किस रेसलर को एस्याई खेलो के ट्रायल में छूट दे दी है, तो छूट दिया गया था बजरंग पुनिया, अभी बहुत ज्यादा पहलमान लोगों के द्वारा जो है अंसन भी किया गया था, दिल्ली में धर्ना पर्दसन बेगरा भी किया जा रहा था, उसमें बजरंग पुनियां भी थे, तो इनको ट्रायल में छूट दिया गया था, लेकिन आगे चल करके इन्होंने मेडल नहीं जीता, 20 जुलाई 23 को किस राज सरकार ने नियुन्तम आईकी गारंटी के लिए बिधेयक पेस क जा गया, 20 जुलाई 23 के सुचना नुसार कौन सा फिल्म फेर पुरुसकारों के उनहतर में संस्करन की मेजवानी करेगा, तो गुजरात जो है, उनहतरमा जो फिल्म फेर पुरुसकार दिया जाएगा, वो गुजरात में ही, उसका जो है, कह सकते हैं, फिल्म फेर पुरुसक का संस्करन 69 का मेजवानी होगा तो हुझारत राज में होगा 10 2023 किस राज सर कार ने तैंदु पत्ता अब कहिए गया तियूंच का क्या यूज होता है तो मेन रूप से तेंदु पत्ता का यूज बीरी बनाने में होता है यूज बीरी आप लोग सी कि मीरे Out लोग बीरी का परियोग जएदा करते थे इसका जूज अब उतने जयदा मात्रा में नहीं होता है तेंदू पट्था सरमिकों के लिए 56 करोर रूपिये की वित्य सहायता की घोसना किया है किस राजसरकार Понग ने घोसना किया है तो ओडिसा के राजसरकार ने 56 करोर रूपिये मदद पहुंचाएगा किन सर्मिकों के लिए तो तेंदू पत्ता जो की खास करके उसका यूज बीरी बनाने में किया जाता है ठीक है अब नेक्स्ट कोश्चन 21 जुलाई 2023 को किस राज के मुख मंत्री ने ससक्त महिला रिन योजना सुरू की है तो किस राज के मुख मंत्री ने ससक्त महिला रिन योजना का सुरूआत किया है तो हिमाचल परदेश याद रखेगा हिमाचल परदेश की सरकार ने ससक्त महिला के लिए मतलब महिलाओं को ससक्त बनाने के लिए रिन योजना कर्ज देने की योजना की सुरूआत की है बीटेन के प्रधान मंत्री का पॉइंट अफ लाइट पुरुषकार मुक्ष राय को दिया गया है। 21 जुलाई 2023 को किसने फीफा महला बिश्कप 2023 के लिए टीवी अधिकार हासिल किये हैं, तो जो फीफा महला बिश्कप होगा वह किस पे दिखाया जाएगा तो डीडी एस्पोर्ट्स पे दिखाया जाएगा। 21 जुलाई 2023 को किसे भारतिय महला बॉली वॉल टीम का नया कोच न्युक्त किया गया है। तो रविंद्र बंस्टू को महला बॉली वॉल टीम का नया कोच न्युक्त किया गया है। 21 जुलाई 23 को किस बैंक ने अमरित महुसब FD यूजना की शुरुआत किया है तो अमरित महुसब FD जिसको बोलते हैं यूजना की शुरुआत IDBI बैंक ने किया है अजादी के 75 वर्स पूरे हुए है इसी काल में जो है आपको अमरित महुसब मनाया गया देश अस्तर पे भी और बैंक ने भी मनाया है अमरित महुसब याद रखिएगा 21 जुलाई 2023 को बहात और किस देश ने सेमी कंड़क्टर सेमी कंड़क्टर आपको पता ही होगा अरज चालक मटेरियल खास करके आपका जितना भी इलेक्टोनिक्स डिवाइस है मोबाइल हो गया लेप्टॉप हो गया यह सब इस पर चलता है ठीक है बहात और किस देश ने सेमी कंड़क्टर प्रस्थित की तंत्र विक्सित करने के लिए MOU पर साइन किये हैं अस्ताक्षर किये हैं तो जापान 21 जुलाई 2023 को नौर्थ चेनल पार करने वाले सबसे कम उम्र के तेराक कोन बने यह मातर 18 साल के तेराक हैं अंसुमन जिंगरन जिसने की नौर्थ चेनल को जो है पार कर लिया तैड करके ठीक है और यह नभी मुंबई के कह सकते हैं तेराक हैं जिन्होंने ऐसा कारणामा किय है तो कह सकते हैं कि अपने आप में एक बहुत वरा उपलवदी है इनके नाम से ठीक है यह याद रखिएगा आप लो अंसुमन जिंगरन जो हैं वो नभी मुंबई से आते हैं 18 वर्स के तेराक हैं जिन्होंने नौर्थ चेनल को समुद्र का एरिया है नौर्थ चेनल उसको जो है तेर करके पार किया है ठीक है कम उमर में चलिए बाइस जुलाई 2023 को किसे राज के मुखमंत्री ने किस राज के मुखमंत्री ने ग्रामीन आवास नियाय योजना सुरुवात किया है तो 36 गड़ 22 जुलाई 2023 को अमेरकी इतिहास में सिर्ष नौसेनिक अधिकारी बनने वाली पहली महिला कोन बनी है लीसा फ्रेंचिटी अमेरकी इतिहास में नौसे नम के अधिकारी में सबसे सिर्ष अस्थान पे बनने वाली पहली महिला बनी है लीसा फ्रेंचिटी 22 जुलाई 2013 को किस राजसरकार ने एकल उपयोग प्लास्टिक जो एक वार ही उपयोग होता है चरन बद तरीके से बंद करने का नेलिया है तो असम राजसरकार ने 22 जुलाई 2013 को भाठ आ और किस देश न नभी करनिया उर जा जो कभी समाप्त नहीं हो जो फिर से जन्रेट होता रहे जिसे सौर उर्जा हो गिया पवन उर्जा हो गिया ठीक है तो ये सब नवी करनिया उर्जा स्रोत हैं कि छेतर में सहीयोग करने के लिए हस्ताक्षर किया है तो सिरलंका भारत और सिरलंका के बीच में नवी करनिया उर्जा के छेतर में काम करने क को ले करके जहींख समझो था पर एक दूसरे दिर सने साइन किया है हुए 23 जुलाए Type 2013 को कि राज सरकार zet एक लाख रूपय तक का ब्याज मुक्त फसल रिन दिया जाएगा वो है ओडिशा के सरकार के द्वारा शुरुवात किया गया है ICC विश्व कप इंटरनेशनल क्रिकेट कॉंसिल विश्व कप 2023 के ब्रांड एम्बेस्टर कौन बने हैं तो याद रखेगा ICC 2023 के ब्रांड एम्बेस्टर सारु खान बने हैं аров समुध्र में एक पैर से यह तैरते हैं लोग पैर रख करके वहीं सफरिंग होता है फिर समुधr के धारा के साथ जो है फिर रिटर्न होते रहते तो ये एक परकार का Suffering Championship होता है तो Asia Suffering Championship का एवजन कहां किया गया है तो माल दीप में ठीक है 23 जुलाई 2023 को जारी QS Best Student City 2024 में रैंकिंग कौन सा सिर्ष प्रदामनल स्टुडेंट के लिए सबसे अच्छा City कौन बना गया तो लंदन ठीक है 24 जुलाई 2023 को अंतराश्टे किर्केट में 500 मेच खेलने वाले दसमें खिलारी कौन बने ये फिर माहतपून है 500 मेच खेल चुके हैं विराट कोहली ठीक है बहुत ही माहतपून कोश्चन 500 मेच खेलने वाले दसमें खिलारी बने हैं विराट कोहली याद रखना है आपको यह कैसे मचली को जो है निपटने के लिए यह गंबूसिया मचली का इस्तिमाल क्यों किया जाएगा तो देखिए यह क्या होता कि गंबूसिया मचली जो है जो मच्छर है ना उसके लार को खा जाता है तो जिससे मच्छर पन पेगा ने उससे मलेरिया और डेंगू होगा नही दे देगा जिससे की मच्छर पन पे गाहिने उसके लारबा को ये खा जाता है 24 जुलाइ 2023 को भारत ने युद्ध पोत INS किरपान किस देश को सवपा है ये कोश्चन अत्यंत महत्पून बन जाएगा तो INS किरपान साथ ये पूछा हुआ भी था आपके TRE2 में बियत नाम देश को सवपा गया है INS किरपान सारे कोश्चन आप देखेगा खोज लिजेगा जो TRE2 में भी पूछे गए हैं तो वो सब इसी सब लाइन से पूछे गए ठीक है अब कौन सा कोश्चन पूछ देगा मैं बार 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 बोल ला हूँ कोई नहीं जानदा इसमें कोई important नन important नहीं होता है पढ़िएगा तो बार बार हर एक चीज को हर एक line को जैसे मैं अभी पर रहा हूँ सुना रहा हूँ आपको आप लोग भी उसी परकार से 10 वार कम से कम अभी नहीं लेकिन एकजाम का जब एडमीर का डाउनलोड हो जाए उसके बाद आप लोग 10 वार कम से कम पूरे 6 मैना का current एफिर्ज जरूर पढ़िएगा ठीक है यह सब section आप score अगर कर लेते हैं तो आप इसे ही result में घोश जाईएगा ठीक है 24 जुलाई 2023 को G20 आपदा जोखिम न्यूनी करन कार समू की अंतरीम बैठक जो हुई कहाँ पे हुई तो चन्ने में हुई 25 जुलाई 2023 को किस ने नौडिया ओपन का खिताब जीता है तो रूबलेव ठीक है एंड्री रूबलेव ने नौडिया ओपन का खिताब जीता है 25 जुलाई 2023 को किस राज सरकार ने सेमी कंड़क्टर नीती का अनावरन किया है सेमी कंड़क्टर वही अर्चालक मटेरियल वाला नीती तो गुजराज सरकार ने किस राज में पहला ट्रांस जेंडर जो थ्री जेंडर जिसको थर्ड जेंडर बोलते है जन्म परमान पत्र जारी किया गया है राजस्थान अभी तक थर्ड जेंडरों को परमान पत्र जन्म परमान पत्र नहीं दिया जाता था लेकिन पहला राज बन चुका है राइस्थान जो कि अब थर्ड जंडर का भी जंड परमान पत्र जारी करेगा ठीक है 26 जुलाई 2023 को किसने BRICS BRICS में कहिए कौन-कौन सा देश है तो B for Brazil, R for Russia, I for India, China, South Africa तो ये जो BRICS देश है समू में सामिल होने के लिए आवेदन किया है तो अलजीरिया ने इसमें सामिल होने के लिए आवेदन किया है 26 जुलाई को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है तो याद रखिएगा जो 26 जुलाई है अत्यंत महत्पून दिवस के रूप में है कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है ये महत्पून कोश्चन आपके एक्जाम के लिए महत्पून हो जाता है भी विया है, चुकि जो भी तिथी होते हैं दिवस और खास करके नए-리वस जो अभी मनाए जा रहे हैं उससे कोश्चन एकजाम में जैदा पूछ incorrect है? तो याद रखना है आपको कारगिल विजय दिव 26 जुलाई को बनाया जाता है नेक्स्ट कोस्टन है 27 जुलाई 2023 को प्रधान मंतरी मोदी गुजरात के पहले ग्रीन फिल्ड हवाई अड्डे का उधगातन कहां किया है ग्रीन फिल्ड हवाई अड्डे का जो उधगातन है प्रधान मंतरी मोदी ने कहां पे किया है तो राज कोट सहर की हिरासर गौव में अब कहिएगा ये कहां है तो गुजरात नहीं है तो मैक्सिमन चीज कहां जा रहा है गुजरात जा रहा है ठीक है तो अगर चुकि निगेटिम मार्किंग नहीं है अगर आपको मैं बार-बार बोल ला हूँ अगर आपको समझ नहीं लगे और गुजरात आपसन में दिखे साफ जान रहें कि नहीं पता चला है तो गुजरात पर रिस्क लीजिएगा दूसरा नहीं मारिएगा गुजरात जैदा सही होने के संभावना रहेगी 27 जुलाय 2023 को तेंजिंग यांग की किस राज की पहली महिला IPS अधिकारी बनी है उनका नाम है तेंजिंग यांग की और नाचल परदेश तेंजिंग यांग की किस राज की पहली महिला IPS अधिकारी बनी हैं तो नाम याद रखेगा अरुनाचल प्रदेश की पहली IPS अधिकारी बनी हैं तेंजिंग यांग की 27.10 को केंदरिया रिजर्व पुलीस वल ने अपना काउं सा अस्थापना दिवस मनाया है जो Central रिजर्व पुलीस फोर्स है उसने अपना पचासीवा जो है अस्थापना दिवस मनाया है किस देश की संसद में न्यापालिका के अधिकार चिनने वाला बिल पास किया गया है तो इजराइल में ऐसा अधिकार पास किया गया है। यूगे यूगीन भारत का निर्मान कहां किया जाएगा तो नई दिल्ली में किया जाएगा 28 जुलाई 2023 को किस अफरीकी देश में सेना ने तक्ता पलट कर राश्ट पती को पस्ते हटा दिया तो नाइजर ठीक है 28 जुलाई 2023 को जर्मानी में होकी टुनामेंट के लिए जूनियर भारतिय होकी टीम का कप्तान किसे निक्त किया गया है तो जर्मानी में जो होकी टुनामेंट होगा वो भारतिय टीम के जो केप्टन बने हैं उनका नाम है उत्तम सिंग भारत के 83 में ग्रेंड मास्टर अब के ये ग्रेंड मास्टर कोन होते हैं चेस खिलावी जो 17 खेलते हैं उन्ही में ग्रेंड मास्टर उपादी है ग्रेंड मास्टर कोन बने है आदित सामंत ग्रेंड मास्टर बन चुके हैं याद रखेगा आदित सामंत ग्रेंड मास्टर बन महराष्ट से बिलॉंग करते हैं कौन आदित सामंत 17 वर्स के चेज खिला रही हैं सतरंज खिला रही हैं और महराष्ट राष्ट से बिलॉंग करते हैं और 83 में ग्रेन मांस्टर ये बहुत ही महत्पून कोश्चन है ये आपके एक्जाम के लिए महत्पून है ठीक है जिस जिस में हमने भीवियाय लिखा है उसको आप लोग बारवार देखिएगा तो निश्चित रूप से आपको जो है वो सब कोश्चन आप देखिएगा आपके एक्जाम में वही सब कोश्चन पूछे जाएंगे ठीक है 28 जुलाए 2023 को किस देख ने रूबेला के सफल उन्मूलन की घोसना की है रूबेला एक बिमारी है तो भूटान ने उसके रूबेला जो परकोप है एक वायरस जनित रोग है उसके उन्मूलन की घोसना किया है भूटान मेरी माटी मेरा देश अभियान किस मंतराले की एक पहल है ये फिर महतपून है कोश्चन BVI का स्कुरार है ये इस तरह के कोश्चन BPSC के लिए फेवरेट है मेरी माटी मेरा देश अभियान किस मंत्राले की एक पहल है तो याद रखेगा ग्रामीन विकास मंत्राले की पहल है मेरा माटी मेरा देश 29 जुलाय 23 को किस देश ने लिंग परिवर्तन और ट्रांसजेंडर विवा पर परतिवंध लगा दिया है ये भी फिर महतिपून कोश्चन बन जाता है यानि वहाँ पे देखा गया कि बहुत सारे जो लोग थे वो अपने लिंग परिवर्तन कर रहे थे और ट्रांसजेंडर व हैं और ट्रांसजेंडर के साथ विवा पर परतिवंध लगा दिया ठीक है तो रूस की सरकार ने इसा किया है 29 जुलाई 2023 को कमल जीतने ISSF तो इंटरनेशनल सुटिंग स्पोर्ट फेडरेशन ISSF होता है जुनियर सुटिंग विश्व कप चेंपियंशीप 2023 में कौन सा पदक जीता है तो कमल जीतने स्वर्ण पदक जीता है ठीक है याद रखना है 29 जुलाई 2023 को नागालेंड से राजसभा की अध्यक्स्ता करने वाली ये फिर बहुत ही महत्पून कोश्चन है चुकि नागालेंड की पहली महिला मंत्री बन चुकी है राजसभा में अध्यक्स्ता करेगी उनका नाम है फांग नोन कोन्याक क्या नाम है फांग नोन कोन्या बहुत ही महत्पून कोश्चन है ये आपके एक्जाम में दिखाई दे सकता है नागा लेंड से राजसभा की अध्यक्सता करने वाली पहली महिला बन चुकी हैं फांग नोन कौन्याग 29 जुलाए 23 को वर्ल्ड सिटीज कल्चर फॉरम में सामिल होने वाला पहला भारतिय सहर कोन बना है तो बैंग लूरू वर्ल्ड सिटीज कल्चर फॉरम में सामिल होने वाला भारत का पहला सहर बना है आपका बैंग लूरू 29 जुलाई 2023 को किस भारते महिला खिलारी को अचार सहिता उलंगन के कारण निलंबित कर दिया गया है तो हरम्यन प्रीत कौर को अचार सहिता उलंगन के कारण निलंबित किया गया है 29 जुलाई 2023 को भारत की पहली ओनलाइन गेमिंग एकादमी कहां खोली गई ठीक, Academy है, Online Gaming Academy है, कहां खोला गया है, तो ये मद्ध earlier nenhuma अगे कुछ 29 जवलाई तेश को कहां डॉक्टर आपके गाउमें पहल सुरू किया गया है, तो डॉक्टर आपके गाउमें पहल चम्मू कासमीर में शुरूबात किया गया है 29 जूलाई 23 को किसने परतिष्थित माईकल्स फ्रेंकलिन साहितिक पुरुषकार जीता है उनका नाम है संकरी चंद्रण जो की एक नोबलिस्ट है नोबल लिखते हैं संक्री चंद्रण महिला है फिक है याद रिखियेगा नोबल लिखते हैं और इनको माइकल्स फ्रेंकलिन ठीक है माइकल्स फ्रेंकलिन साहितिक पुरुषकार मिला है ठीक है नाम है संक्री चंदरन चलिए नेक्स्ट कॉस्चन पर आते हैं 39 जुलाई 2023 को किस बैंक ने NRI नन रेसिडेंस इंडियन महलाओं के लिए N.R. बचत खाता योजना शुरू करने की घोसना किया है तो फेडरल बैंक जो की अमेरिकी बैंक है 30 जुलाई 2023 के सुचनावसार भारतिय सिनेमा का राइजिंग गलोवल सुपरस्टार किसे मिलेगा तो कार्थिक आर्यन को यह पुरुषकार दिया गया है फिल्म के छेतर में 30 जुलाई 2023 को किस राजसरकार ने अस्सुमेधा देवी राज महला आयोक अध्यक्ष निक्त किया गया है यह कोश्चन पूछ सकता है भी भी आया है चुकि बिहार का है अस Suppegha Devi को राज महिला आयोग का अध्यक्ष निक्ट किया गया है इस question को हम अती महत्पून मानते हैं क्योंकि बिहार से सम्बंदित है तो असुमेगा Devi याद रखेंगा नाम है असुमेगा देवी जिसको राज महिला आयोग जो बिहार राज है बिहार राज महिला आयोक के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त क्या गया है उनका नाम है अस्व मेगा देवी चलिए नेक्स्ट 30 जुलाइ 23 को जारी डिलाइट इंडिया के आकरों के अनुसार 31 मार्श 2024 को समाप्त होने वाले चालू वित वर्स में भायत की विकास धर कितना से कितना रहने की संभावना है तो 6 से 6.3 परति सत एसियन डेवलप्मेंट ने कहा था 6.4 परति तो ये आप देखेगा अभेरी करेगा अलग-अलग संस्था अपने अपने हिसाब से बारत के विकास धर जो GDP है उसको बताती है तो लगभग 6 से सारे 6 के बीच वाला ही सही होगा तो अपना देखिएगा अगर इस तरह के कोश्चन हो तो कौन सी संस्था के बारे में पूस्ता ये भी ध्यान देना आपको 30 जुलाई 2023 को संपन I.S.S.F. वोई सुटिंग फेंडेशन जुनियर विश्व कप चंपियनसीप 2013 में कौन देश सिर्ष पर रहा जुनियर वाला में सुटिंग में चीन सिर्ष पर रहा याद रखेगा जुनियर विश्व चंपियनसीप जो हुआ उसमें जो चीन है वो सिर 31 जुलाई 2023 को जारी आंकडों के अनुसार लापता महिलाओं की सुची में सिस्पर रहा कहां की महिलाएं बहुत ज्यादा लापता हैं तो वो है महरास्त 31 जुलाई 2023 को जी 20 हधेक्स्ता के तथ थिंक 20 सिखर सम्मेलन कहां आई जी थुआ ये फिर महत्कून है 132 को आई रिपोर्ट का उसा भात में बागो कि आबाड़ी कितने परतिसत की दर से बर रही है तो याद रखेगा 6.1% की दर से भारत में बागों की अवादी बर रही है कितने परतिसत की दर से तो 6.1% की दर से कौन सा राजभाद का पहला मतस पालर अटल इनक्यूवेशन सेंटर अस्थापित करेगा तो इनक्यूवेशन सेंटर अस्थापित करने वाला वह पहला राज होगा केरल इन्क्यूवेशन सेंटर जो है खोला जाएगा कहांपय तो केरल में है। थीक है ऑटल इन्क्यूवेशन सेंटर बहुत ही महत्पूर्ण है पूप जा सकता है आपके एक्जाम में मतस्थ पालने मतलब मतल warfare I अटल इनिक्यूवेशन सेंटर बनाय जाएगा केरल में। 31 जुलाई 2023 को अमेर्की बीत एजेंसी की उप मुख कार्जकारी अधिकारी कोन बनी है तो उनका नाम है नीशा विश्वाल। 31 जुलाई 2023 को भारतिय सेना ने कहां अमरीच सरूवर का उधगाटन किया है तो अमरीच सरूवर का उधगाटन अरुनाचल परदेश में किया है जो कि भारत का सबसे प्रुवत्तर राज में आता है अरुनाचल परदेश वहीं पे अमरीच सरूवर का उधगाटन भारतिय सेन ने किया है ठीक है तो इस परकार से आपका पूरा जुलाय मन्त के जितने भी important, non-important हर एक type के question को हमने करवा दिया आपको याद रखना है ठीक है और निश्चित रूप से question जुलाय मन्त से अगस्ट मन्त से जो भी मन्त में पढ़ा रहा हूँ निश्चित रूप से आपके exam में देखने को मिलेगा जुलाय से जनवरी तक के current affairs को आप लोग बार वार repeat कीजिएगा जुलाय कंप्लीट हुआ है अगस्ट का भी आपको दे दिया गया है आज में आपको सितंबर और अक्टूबर मन्त का भी दे देता हूँ आप लोग भी उसको read करते रहे हैं बार बार read करने से ही आपका current affairs update होगा और आपके पास रहेगा ठीक है एक बार पर लेने से आपका current affairs सही नहीं होगा बार बार आपको कम से कम मेरे समझ से दस बार आपको read करना चाहिए बार बार read करना चाहिए जब तक कि उसका 80% question आप बिना question पड़े जवाब ना देगे ठीक है तब जाके आप 8 में से 5-6 question उमीद कर सकते हैं कि आपके सही हो जाएंगे सबसे टब काम होता है current affairs को पढ़ करके याद रखना समझना तो दूर सबसे बरी बात है कि याद रह जाए उसका answer option में भी ढूंड लें यह सबसे बरी बात है ठीक है और उसके लिए आपको कम से कम 10 बार मेरे समझ से read करना ही परेगा इसका कोई उपाय नहीं कोई trick technique नहीं है जितना मेहनत कीजिएगा उतना current affairs आपके पास होगा ठीक है उमीद करते हैं कि class आपको समझ में आया होगा